दोस्तों, पढ़ाई में Doubts आते हैं तो घबराइए नहीं, हम लेकर आए हैं आपके लिए Doubtnut App, जिसमें आपको जिस भी क्वेश्चन का Doubts आता है वो फोटो खींचिए, क्वेश्चन का क्रॉप करिए और तुरंत पाइए Video solution, वो भी फ्री में। जी हाँ दोस्तों, फ्री में पूछो अनलिमिटेड सवाल कहीं भी और कभी भी, किसी भी सब्जेक्ट के लिए, क्लास छठी से लेकर class 12th के लिए, IT हो या जेई नीट्स हो, CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अदर अन्य State Board हो के लिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, बायोलॉजी एवं साइंस सब्जेक्ट के लिए, क्लास 9th से लेकर class 12th के लिए, IIT-JEE NEETs के लिए फ्री ऑनलाइन कोचिंग चल रहा है, जिसमें जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से लाए बच्चे रैंक 1।
INDIA
आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करिए अपने सारे Doubts.
नमस्कार दोस्तों, आपके अपनी YouTube channel AK4 ACADEMY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे class 10th का जो हिंदी का पेपर, पूरा का पूरा रियल पेपर आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। दोस्तों इसके बारे में पूरा डिटेल से बात करेंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और साथ में इसका हम सोल्यूशन भी और साथ में पीडीएफ भी शेयर करेंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel AK4 ACADEMY। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड वाला बटन है, उसे प्रेस करके फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, इसलिए कि इसी तरह के धमाकेदार वीडियो आप इसी चैनल पर प्राप्त होते रहेंगे। ये सभी निर्देश आप पढ़ लेंगे। दोस्तों अब हम सही इनके क्वेश्चनों की बात करते हैं, तो क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। जी हाँ दोस्तों, इसका क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, उद्धव ने गोपियों को क्या संदेश दिया। दूसरा क्वेश्चन है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है। तीसरा क्वेश्चन है, कस्बे के चौराहे पर किसकी प्रतिमा लगी थी। चौथा है, बाल गोविंद भगत साहब किसे कहते थे। पांचवा है, मुंह की खाना का क्या अर्थ है। इसी तरह यह छठवां क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है, फटाफट स्क्रीनशॉट कर लीजिए। इसी तरह हम बात करते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति। जी हाँ दोस्तों, इसके रिक्त स्थानों की पूर्ति देख लेते हैं जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। पहला क्वेश्चन है, श्री कृष्ण किस पर पढ़ आए थे। दूसरा, कैसे गांव मधुर चांदनी रातों की। तीसरा क्वेश्चन, महाकाव्य का जीवन कैसे चित्रण होता है। चौथा क्वेश्चन है जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है। नेताजी का चश्मा गद्य की विधा की रचना है। छठवां क्वेश्चन है, कर्मवाच्य में क्रिया किसके अनुसार होती है। छठवां क्वेश्चन है, जॉर्ज पंचम की मूर्ति पर नहीं थी। इसी तरह हम सही जोड़ी की बात करते हैं, तो सही जोड़ी जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है, इसका भी स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लीजिए। पहला है गिरजा कुमार माथुर, दूसरा है वीर रस, तीसरा है स्त्री शिक्षा से, चौथा है माता पिता और पांचवा है आटे की गोलियां और छठवां है हिरोशिमा कविता से। आप फटाफट सभी के सभी क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट कर लीजिए। यह बात करते हैं दोस्तों जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों के एक वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला क्वेश्चन है, गोपियां किससे प्रेम करती थी।
चौथा क्वेश्चन है, गोपियां किससे प्रेम करती थी और साहित्य लहरी किसकी रचना है? रसों की संख्या कितनी मानी गई है और भारत किस वर्ष से स्वतंत्र हुआ? आप फटाफट इनका स्क्रीनशॉट कर लीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह दोस्तों जो और क्वेश्चन बचे हुए हैं जिनका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लेंगे या वीडियो रोक कर लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। छठवां क्वेश्चन है, यथाशक्ति में कौन सा समास होता है और छठवां है, माता का अंचल में कहाँ की संस्कृति का अंकन हुआ है। क्वेश्चन नंबर पांच की बात करते हैं तो निम्नलिखित वाक्यों में असत्य व सत्य लिखिए। पहला क्वेश्चन है, श्री कृष्ण ने गोपियों के पास उद्धव को भेजा था। दूसरा क्वेश्चन है, अस्थिर मनोविकारों का स्थायी भाव कहलाते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, वीर रस का स्थायी भाव क्रोध होता है। छठवें क्वेश्चन का आंसर, छठवां क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत गृहस्थ नहीं थे। छठवां क्वेश्चन है, जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है वह सकर्मक क्रिया होती है। छठवां क्वेश्चन है, मूर्तिकर को पहाड़ों पर नाक पत्थर मिल गया था। इसी तरह जो कि क्वेश्चन है जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहे हैं, आप इनका भी स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लेंगे। इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए, जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो जाए। क्वेश्चन नंबर छह की बात करते हैं तो गोपियों द्वारा उद्धव को भगवान कहने की क्या व्यंग्य निहित है। इसके अथवा का प्रश्न, कवि के आंख फंगुन की सुंदरता क्यों नहीं हट रही है। सातवां क्वेश्चन है, भक्तिन के हिंदी साहित्य को स्वर्ण युग कहा क्यों कहा गया है। नई कविता की दो विशेषताएं लिखते हुए दो कवियों के नाम लिखिए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की, तो क्वेश्चन नंबर आठ जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, गिरजा कुमार माथुर एवं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के किन्हीं दो रचनाओं के नाम लिखिए। ये महाकाव्य खंड काव्य में दो अंतर, वीर रस की परिभाषा लिखते हुए उदाहरण दीजिए। ये सारे के सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट नहीं है कि यह रियल ही पेपर है, आप इसके भरोसे पूरे के पूरे नहीं बैठिए। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ही मैं रियल पेपर मिलेगा आपको हम प्रोवाइड करा देंगे। क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर दस, दोहा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, अनुप्रास अलंकार की परिभाषा सहित लिखिए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की, तो भाई खूब क्या आइडिया है, इस वाक्य को ध्यान में रखते हुए बताइए कि एक भाषा में दूसरी भाषा के शब्दों के आने से क्या लाभ होते हैं। दोस्तों इसी तरह हम अन्य क्वेश्चन भी देख लेंगे जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है। सभी के सभी पीडीएफ के लिए हमारे TELEGRAM में ज्वाइन कर लीजिए। TELEGRAM का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं या TELEGRAM ऐप पर जाकर आप सर्च करिए AK4 ACADEMY। आप पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए गूगल पर जाकर सर्च करिए AK4 ACADEMY, फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक करके आप पीडीएफ आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ही मैं ओरिजिनल पेपर मिलेगा आपको हम प्रोवाइड करा देंगे। मिलते हैं दोस्तों नए टॉपिक से इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।